चिराग पासवान या तो बर्बाद हो जाएंगे या फिर बर्बाद करेंगे। और किसको बर्बाद करेंगे? तो अपने चाचा पशुपति पारस को। एक पुरानी कहावत है कि एक मयान में दो तलवार कभी नहीं रह सकती है। ठीक इसी प्रकार से एक वक्त पर कभी भी एक जाति का दो नेता एक ही क्षेत्र में अपना वर्चस्व नहीं बना पाता है। इसका उदाहरण है कि लालू प्रसाद यादव के तूफान में बड़े-बड़े यादव नेता खत्म हो गए और शरद यादव जैसे नेता का लोग नाम तक भूल गए। ठीक इसी प्रकार से चिराग पासवान भी एक तलवार है और इस समय उनकी लड़ाई चल रही है अपने चाचा पशुपति पारस से कि आखिरकार पासवान समाज का नया नेता कौन होगा। अगर सच पूछा जाए तो चिराग पासवान को भी नहीं पता कि उनका राजनीतिक भविष्य क्या होने वाला है और क्या वह राजनीति में बन जाएंगे या बर्बाद हो जाएंगे। लेकिन चिराग पासवान ने शानदार काम यह किया है कि वह पिछले साल भर से लगातार जनता के बीच में है और चिराग पासवान के लिए अभी भी पासवान समाज की बहुसंख्यक आबादी या कह सकते हैं आपकी बहुसंख्यक मतदाता कुछ भी करने के लिए तैयार है। तथा पशुपति पारस के लिए समस्या इस बात की है कि वह जनता के बीच में गए नहीं है और इसका परिणाम यह भी हो सकता है कि चिराग पासवान अपने चाचा पशुपति पारस को राजनीति में बर्बाद कर देंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर।
अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के साथ, जो है ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ
कजारिया। देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं।
और जहां मिलती है सभी प्रकार के Indian and imported granite, marble, sanitary एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकर्षक संग्रह।
माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड मतलब a complete floor solutions.
New Zero Mile, Dadar Road, Muzaffarpur. Call double nine three four seven five three triple one.
एक बात यहां पर गौर कीजिएगा कि अब तक चिराग पासवान ने यह साफ नहीं किया है कि वह राष्ट्रीय जनता दल के साथ जाएंगे या फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ रहेंगे। लेकिन यहां पर समझने वाली बात यह है कि अगर चिराग पासवान तेजस्वी यादव के साथ चले जाते हैं तब ऐसी स्थिति में चिराग पासवान को एक तरफा अपनी जाति का समर्थन मिलेगा, क्योंकि राष्ट्रीय जनता दल के नाम पर पासवान समाज पहले से ही तेजस्वी यादव के करीब है और अब अगर चिराग पासवान तेजस्वी के साथ चले जाते हैं तब चाचा पशुपति पारस का पत्ता राजनीति से साफ हो सकता है। हमें बहुत अच्छे से समझना होगा कि तेजस्वी यादव के पास अपने पिता लालू प्रसाद यादव की वह ताकत है जिसके दम पर अभी भी वह पिछड़ों के नेता हैं और पासवान समाज पहले से ही राष्ट्रीय जनता दल के नाम पर झुकाव रखता है। और अगर चिराग पासवान तेजस्वी यादव के साथ चले जाते हैं तब निश्चित रूप से यह एक अलग ताकत बनेगी। चिराग पासवान अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ रहते हैं फिर भी पासवान समाज का एक बड़ा हिस्सा केवल भाजपा के कारण इनसे दूर हो जाता है। लेकिन अगर यही चीज तेजस्वी के साथ हो जाए और चिराग तथा तेजस्वी यादव एक साथ मिल जाए तब समीकरण दूसरा बनेगा।
और पिछले कुछ वक्त में चिराग पासवान तथा उनके चाचा पशुपति पारस के बीच सिर्फ और सिर्फ पासवान समाज का बड़ा नेता बनने की होड़ लगी है। पासवान समाज का बड़ा नेता बनने के लिए जब रामविलास पासवान के नाम पर कोई कार्यक्रम होता है तब दोनों तरफ से कोशिश होती है कि बढ़ चढ़कर उसमें हिस्सा लिया जाए। और इसका उदाहरण अभी कुछ दिन पहले जब रामविलास पासवान की जन्म जयंती थी उस पर देखने को मिला, जब पशुपति पारस चिराग पासवान पर हमला बोल रहे थे और बता रहे थे कि कैसे चिराग पासवान ने सबको बर्बाद किया, रामविलास पासवान की पार्टी को बर्बाद किया, तो चिराग पासवान मंच पर सबके सामने फपक पर रो पड़े। बाकी चिराग पासवान ने यह तो साफ कर दिया है कि वह लड़ेंगे तो किसी गठबंधन में शामिल होकर, लेकिन उन्होंने यह नहीं कहा है कि वह किस गठबंधन का हिस्सा बनेंगे। यहां चिराग की परेशानी यह है कि उनको इस बात का खतरा है कि अगर भाजपा के साथ गठबंधन तोड़ते हैं या आप कह सकते हैं कि भविष्य में भाजपा के साथ चुनाव नहीं लड़ते हैं मिलकर, तब वो अपनी लोकसभा क्षेत्र से चुनाव हार सकते हैं। और इसी डर से कहा जा रहा है कि चिराग पासवान अभी भी भाजपा के साथ जाने के लिए तैयार बैठे हैं, बस वो इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि भाजपा का कोई नेता खुलकर कहे कि आप हमारे साथ आ जाइए। तथा तेजस्वी यादव के साथ जाने में सबसे बड़ा फायदा यह है कि पासवान समाज का एक बड़ा धड़ा उनके साथ राजद को वोट करेगा। बाकी अब यह तो आने वाला वक्त बताएगा कि चिराग पासवान और उनके चाचा पशुपति पारस के बीच जो पासवान समाज पर प्रभुत्व की लड़ाई चल रही है कि पासवान समाज का बड़ा नेता कौन होगा, पासवान समाज का नया नेता कौन बनेगा, इसमें जीत किसकी होगी, यह देखने वाला विषय होगा। आप क्या सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। देखना यह भी महत्वपूर्ण होगा कि चिराग पासवान आगे आने वाले चुनाव में किस गठबंधन का हिस्सा बनते हैं, यानी कि महागठबंधन या फिर एनडीए। बाकी कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह, बहुत बहुत धन्यवाद।